जैहें साथियो, वेलकम तो सेल्पेश्टरी किलासे इस वे समित जैन, यूटूब जैन में आप सभी का स्वागत है दोस्तों आपकी हिंदी साहित की जो निरंतर किलासे चल रही थी लाइब किलासे उसी किलासों में अद हमने फिर से स्टाट किया है टॉप एक हजार प्रस्णों की हमारी सीरिज है जिसमें से एक हमारा पार्ट फस्ट है ठीक है हर वीडियो में हम 45 प्रस्णों पर डिस्कस करेंगे बहुती महाचपून प्रस्ण होंगे तो आपको जो है प्रशन दिये जाएंगे और उत्तर आपको बताने होंगे तो दोस्तो वीडियो को लाइक कर देना सेर भी करना है अपने साथियों को बिल्कुल उसी प्लेट फाम पर लाना है रात्री नौबजे आपकी रोज एक वीडियो मिलेगी आपको हिंडी साहित की ठीक है तो जोड़े रहना है वीडियो को लाइक करना है सेर करना है स्टार्ट होने वाला आज का ये वीडियो तो पटा-पट तयार रहें प्रशनों के उत्तर बताने के लिए आपका पहला प्रशन है कि भारतिय आर भासा परिवार की भासाओं का मूल स्रोथ कौनसी भासा है तो कौनसी भासा है हिंडी, बैदिक संस्क्रेट, मराठी या फिर लौकिक संस्क्रेट ज़ल्दी से उत्तर बताना है आपको 5 सेकंड दिये जाएंगे केबल तब आपका बिल्कुछ सही आंसर क्या हो जाएगा दस्तों भारतिय आर भासा परिवार की भासाओं का मूल स्रोथ कौनसी भासा मानी जाती है तो वो मानी जाती है बैदिक संस्क्रेट यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका वी है वो यहाँ पर राइट अंसर हो जाएगा ठीक है अंगला क्वेश्चन है तमिल, तैल्गु, कन्नड और मले आलम भासाओं किस भासा परिवार से सम्बन हैं तो भारती आर भासा परिवार से, भारत, यूरोपिय परिवार से, दिर्विन परिवार से या आधनिक भारती आर भासा परिवार से तमिल, तैल्गु, कन्नड और मले आलम भासाओं किस भासा परिवार से सम्बन देते हैं प्रश्निक्रमा के दो को आंसर तब आपका बिल्कुल राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों प्रस्निकरवां कि टूका हो जाएगा दिर्विन परिवार से विकल्प नमर जो सा है वो आपका बिल्कुल सही होगा तमिल, तेलगु, कन्नर और मल्यालम ये दिर्विन परिवार से सम्मादेत हैं सा नंबर आपको यहाँ पर विल्कु सही होगा अंगला question ए भासा का मूल रूप कौन सा है भासा का मूल रूप बताना है आपको लिखेत है, मोकेक है, मानक रूप है या पिर साहित्केक रूप है प्रशनिक रमांग 3 का उत्तर तब आपका बिल्कुश सही आंसर क्या हो जाएगा मौखे के रूप मौखे ये भासा का मूल रूप माना जाता है और V नमबर यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा ठीके अगर आपसे बर रहे हैं तो फटा पट से उत्तर बताना है खड़ी बोली हिंदी का साहित्यक रूप किस सताब्दी में विक्सित हुआ अठारवी सताब्दी में, सत्रवी सताब्दी में, उननीस भी सताब्दी या फिर सोलह भी सताब्दी में खड़ी बोली हिंदी का साहित्यक रूप किस सताब्दी में विक्सित हुआ प्रश्निक्रमांग चार का उत्तर बताना है आपको तब आपको पता होनी चाहिए कि खड़ी बोली हिंदी का जो साहित्तिक रूप बिक्सित हुआ वो हुआ दोस्तो उन्नीसवी सताब्दी उन्नीसवी यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका सा है वो आपका सी नमबर बिल्कुल यहां पर सही हो जाएगा ठीक है अंगला कोस्ट्यन है हिंदी को भारतिय संविदान में संग की राजभासा के रूप में कब माननता मिली चार विकल्प हैं आपके सामने 14 सितंबर 1949 14 सितंबर 1948 14 सितंबर 1953 14 सितंबर 1950 इंदी को भारतिय संविदान भारतिय संविदान में संग की राजभासा के रूप में कब माननता मिली प्रशन किरमांग 5 तब आपका राइट जो आंसर हो जाएगा प्रशन किरमांग 5 का वो क्या होगा सभी लोगों ने बताया है बेकल्प नम्मर आ 14 सितंबर 1949 आपका विल्को सही होगा ठीक है नेक्ट दोस्तों आचार महावीर प्रशाद दुवेदी ने किस पत्रिका के माद्यम से खड़ी बोली हिंदी को परिसकरत और परिमार्जित करने में महत्पुन भूमी का निवाई तो प्रश्ने क्रमांग 6 का आंसर जो आपका हो जाएगा वो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों बेकल्प नम्मर सा यानि कि सरस्त्वती पत्रिका के माद्यम से है ना 1903 में सरस्त्वती पत्रिका के संपादक बनीते कौन महाबीर प्रशाद दोवेदी और रिन्वा ने इस पत्रीका के माध्यम से खड़ी बोडी को परिस्क्रेत और परिमार्जित करने में महादपुन भूमी के नबाई तो याद रख ले ना अंगला कोच्चन उत्रभारत की खड़ी बोडी हिंदी दक्षन में किस रूप में बेक्सित हुई उत्रभारत की खड़ी बोडी हिंदी दक्षन में किस रूप में बेक्सित हुई दिर्विन हिंदी दक्कनी हिंदी दक्कनी उर्दू या फिर परिनिस्टित हिंदी किस लोगों ने जो उत्तर बताया है प्रश्ने किरमांग के साथ का वो बताया है दक्किनी हिंदी यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका वी है वो इलकुल यहां पर राइट अंसर होगा अंगले कोश्चिन की और बढ़ते हैं मद्दकाल में राजकाज की भासा की रूप में किस भासा को मानता मिली प्रश्ने किरमांग आठ तब प्रश्ने किरमांग आठ का उत्तर आपका क्या हो जाएगा फार्सी यानि की सी नमबर आपका विलकुल राइट अंसर होगा ठीक है अंगले कोश्चिन की और बढ़ते हैं संभिदान की के सनुचेत के अनुसार संग की राजभासा हिंदी और लिपी देवनांगरी है तो किस के अनुसार अनुचेत 343, सनुचेत 346, सनुचेत 344 या अनुचेत 342 किस के अनुसार जो है संग की राजभासा हिंदी और चार बिकल्प के माध्यम से प्रश्निक्रमांग 9 का जो उत्तर आपने बताया है, वो क्या बताया दोस्तों, बिकल्प नम्मर A, एनिक अनुच्छे 343 के तहट, अंगला कॉस्चन देख लेते हैं, अंगला जो अपना कॉस्चन है कि ब्रजभासा और अबदी किस काल की काब भ भासाय मानी जाती है, प्रश्निक्रमांग 10, तब आपका बिल्कुल 10 का जो उत्तर हो जाएगा, वो क्या हो जाएगा, मद्धिकाल, यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका V है, वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, अंगला कॉस्चन हिंदी की बोडियों को कित अंगला की आँसर होगा, हिंदी की बोडियों को कितने बर्गों में रखा जाता है, तो वो रखा जाता है, पांच बर्गों में, यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका C है, वो विल्कुल यहाँ पर सही होगा, बुंदेली और कन्नोजी बोली हिंदी के किस उपभासा पाजिस्तानी हिंदी या फिर पहाडी हिंदी, बुंदेली और कन्नोजी बताना है आपको, प्रशन क्रमांक 12 का उत्तर, तब आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा, पश्चमी हिंदी यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका V है, पश्चमी हिंदी राइट आंसर होग संस्क्रिस से, हिंदी से, अपब्रंस से या फिर पाली प्राकृत से, किस से हुआ, परशन क्रमांक 13, तो आधनिक भारती आरभासां को जो बिकास हुआ, वो हुआ है अपब्रंस, अपब्रंस यानि कि जो बिकल्प नम्मर सह है, वो विल्कुल यहाँ पर राइट अंसर भोजपूरी मूलता किस प्रदेश की बोली है राजिस्तान, विहार, मदप्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश? भोजपूरी वताना है किस प्रदेश की जो है बोली माने जाती है प्रश्निक्रमांग चौदा और चौदा का राइट आंसर आपका हो जाएगा विहार भोजपुरी मूलता है जो माने जाती है वो बहार की माने जाती है उत्तर प्रदेश में भी बोली जाती है लेकिन मूलता है विहार की माने जाती है ठीक है अंगला कॉस्चन है मान मानक हिंदी का बताना है आपको खड़ी वोली हंदी से वरज भासा से अब दी से या फिर वांगरू से मानक हिंदी का विकास किस वोली से हुआ प्रस्निक्रमांक 15 तब आपका बिल्कु नहीं आपका आपका बिर्कुर से बंक therefore सामाजिक बस्टू नहीं है बहाथा परीवर्टन सील है वहाथा अनुखरण द्वारा अरजित की जाती ए तो प्रश्निक्रमांग 16 का उत्तर भासा के संदर में असुद्द तत्थ कौन सा है नाने तब आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा, प्रश्निक्रमांक 16 और 16 का की भासा सामाजिक बस्तू नहीं है, वी नम्मर आपका यहाँ पर बिलकुँ राइट आंसर होगा, यह आपका असुद्ध तत्थ हो जाएगा, वी नम्मर, ठीक है, लिपी के बिकास क्रम में पहली लिपी कौन सी है, भाव मूलक लिपी, सूत्र लिपी, चित्र लिपी या प्रश्निक्रमांक 17 तब आपका बिलकुँ सही आंसर क्या हो जाएगा, चित्र लिपी, यानि कि जो सा नम्मर है, वो यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, अंगला है मैतिल कोकिल किसे कहा जाता है, मैतिल कोकिल बताना है आपको विध्यापती, विहारी, कलेक्टर सें, केशरी या फिर घनानंद को, तो सभी लोगों को पता है प्रश्निक्रमांक 18 का आंसर और राइट जो आंसर हो जाएगा आपका, वो क्या हो जाएगा, विध्यापती, यानि कि जो बिकल्प नम्मर A है, वो विलकुँ सही होगा, ठीक है, खड़ी बोली या फिर मैतरी में, प्रश्निक्रमांक 19 का खड़ी बोली अपार संपदा किस बासा में है, तो 19 का आपका विलकुँ सही आंसर होगा, विरजबासा, यानि कि जो बिनम्मर A है, वो यहाँ पर राइट होगा, अंगला कोच्चन बताना है, विरजबासा, हारी बोली ब्रज बोली, हरियान बी बुन्देली और कन्नो जी बोली, विरजबासा, और हरी के पास तो हरियान बी, ये पस्चमी हिंदी की बोड़ी मानी जाती है पस्चमी हिंदी का कोड मैंने आपको बताया था कि कानों के खड़ी बुंदेडी ब्रजभान हरी के पास तो है ना ये कोड याद कर ले ना और अंगली, अंगला जो अपना प्रश्मे है वो कौन सा है? वो है मुगल काल में हिंदी भासा पर प्रभाव डालने वाली जो भासा थी वो कौन सी भासा है मुगल काल में भार्सी, अंग्रेजी, चीनी या फिर जापानी कौन सी भासा है मुगल काल में हिंदी भासा पर प्रभाव डालने वाली भासा हमें बतानी है तो प्रश्ण के रमांग है 21 और 21 का जो बिलकुल आपका सही आंसर होगा वो हो जाएगा फारसी यहनि कि जो ए नम्मर है वो बिलकुल सही मुगलकाल में हिंदी भासा पर प्रभाव डालने वाली जो भासा थी वो थी फारसी ठीक है देख लेते अंगला प्रश्ण अंगला प्रश्ण है दोस्तों इन लिपियों में कौनसी लिपी पहले उर्दू लिपी की भाती दाएं से बाएं लिखी जाती थी तो कौनसी लिपी लिखी जाती थी ब्रामी लिपी खरोश्टी चित्र लिपी या फिर सूत्र लिपी निम्रे लिखेत लिपीयों में ऐसे बताना है कौन सी लिपी पहले उर्दू लिपी की भाती दाएं से बाएं लिखी जाती थी प्रश्ने क्रमाग वाइस का उत्तर हमें बताना है और राइट आंसर आपका हो जाएगा क्या हो जाएगा जद्दी से अगर आपसे बनता है तो कमेंटर में लिखा करें और उत्तर होगा खरोष्टी लिपी यानि कि जो V नम्मर है वो आपका यहाँ पर विल्कुँ सही होगा अंगला है देवनागली लिपी में हिंदी के अत्रिक्त कौन सी भासा लिखी जाती है तमिल, वंगला, पंजावी या फिर मराथी तो देवनागली लिपी में हिंदी के अत्रिक्त कौन सी भासा लिखी जाती है प्रश्निकरमांग 23 और right answer आपका क्या हो जाएगा मराथी यहनि कि जो D नम्मर है वो यहाँ पर बिलकुँ सही होगा मेबाती और हाडवती बोडियां हिंदी में किस बर्ग की बोडियां हैं मेबाती और हाडवती पहारी हिंदी बर्ग की तो 24 का आपका उत्तर होगा राजिस्थानी यानि कि जो बिकल्प नम्मर आपका V है वो विलकुल यहाँ पर right answer होगा अंगला question है अधिकतर भारती भासाओं की लिपियों का विकास किस प्राचीन लिपी से हुआ ब्रामी लिपी से, करोश्टी लिपी से, कोटेल लिपी से, असारदा लिपी से अधिकतर भारती भासाओं की लिपियों का विकास किस प्राचीन लिपी से हुआ है प्रश्निकरमाग 25 का उत्तर आपको बताना है वीडियो को लाइक जरू कर लेना है ठीक है इंस्टाग्राम में जुड़ने के लिए आप इंस्टाग्राम में सुमिध जैन सेल्फ स्टडी क्लासे सर्च करेंगे फेस्बुक में जुड़ने के लिए सुमिध जैन सर्च करेंगे टेलिग्राम में जुड़ने के लिए IAS study trick सर्च करेंगे और join हो जाएंगे है ना तो अधिकतर भारती भासाओं की लिपियों का विकास किस प्राचीन लिपी से हुआ है तब 25 का विल्कु सही आंसर होगा ब्रामी लिपी यानि कि जो A नमर है वो विल्कुल यहां पर right होगा 26 का आंसर हमें बताना है तो आपका विल्कु सही आंसर बताना है हिंदी तर पूचा गया है हिंदी तर भासी राज जो कौन सा है तो वो है महराश्ट यानि कि D नमर आपका विल्कु सही हो जाएगा ठीक है अंगला देगलो संभिदान के अनुच्छे 342 के अनुसार संग सरकार के कारियों में अंगरेजी का प्रियोग जारी रखने की विवस्ता कब तक के लिए की गई थी तो कब तक के लिए की गई थी प्रश्नेक्रमा 27 का आंसर बताना है तो आपका राइट जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 25 जनवरी 1964 तक के लिए की गई थी ठीक है उसके बाद इसकी जो अबदी है वो क्या कर दी गई वड़ा दी गई तो वी नमवर आपका यहाँ पर बिलकु राइट आंसर होगा हिंदी में किस भासा के अर्थ से पहले सादू भासा तकसाली भासा तता परिनिश्टित भासा का प्रियोग होता है ब्रज भासा खड़ी बोली मानक भासा या फिर जन भासा हिंदी में किस भासा के अर्थ में पहले सादू भासा तकसाली भासा तता परिनेश्टित भासा का प्रेयोग होता है प्रशनिक्रमाग 28 तो आपका राइट जो आंसर हो जाएगा आपको कमेंट में लिखना है बिलकु सही आंसर होगा मानक भासा सा नम्मर आपका सही हो जाएगा यहाँ पर अंगला है निमलकित काब पंक्तियां किस कभी की हैं जामे रस कचु होते है पड़ते ताही सब कोई बात अनूठी चाहिए भासा कोई होए भारतेंदु हरिस्चेंद्र की शत्यनारान कभी रतन की जगनादास रतना करकी या फिर महत्री स्टन गुप्ति की यह पंक्तियां भी पूछी जाती है आपकी PGT एक्जाम में नेट एक्जाम में तो प्रश्नक्रमांक 29 का आपका बिल्कुश सही आंसर होगा यह पंक्ति है भारतेंदु हरिस्चेंद्र की आ नमबर ठीक है अंगला कोच्चे ने हिंदी खड़ी बोली गद्य के बिकास में किस साहतकार ने महत्पुण भूमी का निवाई तो किस साहतकार ने निवाई सदल मिस्र ने मिस्र बंदु ने गिरियर सन ने या फिर अमीर खुसरु ने प्रश्नक्रमांक 30 अंगला कोच्चे ने पाड़ी ने किस ग्रंद के द्वारा भासा को एक रूपता देने का प्रयास किया तो पाड़ी ने किस ग्रंद के द्वारा भासा को एक रूपता देने का प्रयास किया है अश्टाद्याई, महावास, योगवासिस्ट या फिर ब्रहस्पति नीति साथ तब आपका बिल्को सही आंसर होगा दोस्तों अश्टाद्याई यह जो ए नम्मर है वो बिल्को सही है ठीक है अंगला है पुरानी हिंदी को किस भासा का समाना आर्थक माना जाता है प्राकरत का, अपब्रेंस का, पाली या फिर लोकेक संस्क्रित का पुरानी हिंदी को किस भासा का समाना आर्थक माना जाता है प्रश्निक्रमांग 32 और आपका बिल्को सही आंसर होगा अपब्रेंस यानि वी नम्मर आपका सही हो जाएगा यहाँ पर प्रश्चमी हिंदी का उदभाव किस अपब्रेंस से होगा स्वार सैनी से, मागदी से, अर्द मागदी या फिर पैसाची से प्रश्चमी हिंदी का उदभाव किस अपब्रेंस से हुआ है तब आपका बिल्को सही आंसर क्या हो जाएगा प्रश्निक्रमांग 33 का आंसर और आपने बताया है सौर्स यह अपबरंस यानि की जो A नम्मर है वो विलको राइट होगा Next पूर्वी हिंदी की बोड़ियां आपबरंस के किस रूप से बिक्सेत हुई पूर्वी हिंदी की बोड़ियां प्रश्निक्रमांग 34 और आपका विलको सही आंसर क्या होगा अर्द मागदी यानि की जो बिकल्प नमर आपका V है वो विलको सही होगा ठीक है अंगला कोस्चन देख लेते भासा बिज्ञान के किस खंड में पद से बागदाने की प्रग्रिया का वरण आत्मक तुलन आत्मक तथा एतियासिक गंश्टी से अध्यन होता है तो पद बिज्ञान, भनी बिज्ञान, वाक्द बिज्ञान या फिर अर्थ बिज्ञान भासा बिज्ञान के किस खंड में बताना है आपको 35 का अंसर और आपका विल्कुर राइट आंसर क्या होगा उत्तर हो जाएगा दोस्तो बाक विज्ञान यानि कि जो सा नंबर है वो विल्कुर सही होगा नेक्ट पाली प्राकर्थ भासा है किस से विख्षित हुई लोकेक संस्क्रिट से पुरानी हिंदी से, सौर सहनी से या विख्षित से पाली प्राकर्थ भासा है किस से विख्षित हुई है तो आपका 36 का आंसर हो जाएगा विख्षित संस्क्रिट यानि कि जो दा नंबर है वो विल्कुर सही हो जाएगा अंगला कोश्चन है भासा के संदर में महतमा गादी ने किसका समर्थन किया किसका समर्थन किया हिंदी का, हिंदुस्तानी का, हिंदुई का या फिर उर्दू का भासा के संदर में महतमा गादी ने किसका समर्थन किया प्रस्निक्रमाग 37 27 और 37 का आपका बिलकुस सही आंसर होगा किसका समर्थन किया तो आपका बिलकुस सही आंसर है हिंदुस्तानी प्रेमाग प्रिश्न करमाग 37 ठिके अंगला question खड़ी बोली का दूसरा नाम क्या है कन्योजी, कौरभी, बगेली, या फिर मगही खड़ी बोली का दूसरा नाम बताना है प्रश्निक्रमांग 38 तो बिल्कुश सही आंसर क्या होगा खड़ी बोली का जो दूसरा नाम है वो है कौर बी यहनी की जो वी नमवर है वो बिल्कुश सही हो जाएगा नेक्स्ट है अबदी बोली का कैंदर स्थान क्या है अबदी बोली का कैंदर स्थान बताना है वस्ती है वारा वकी है या फिर वहराईच या फिर आयोध्या अबदी बोली का कैंदर स्थान बताना है फ्रश्निक्रवांग 39 तो आपका बिल्कोँ सही आंसर क्या हो जाएगा? आयोध्या, यहिनि कि जो दा नम्मर है वो बिल्कों सही होगा खड़ी बोली का प्रियोग साहित्यक हिंदी खड़ी बोली के अर्थ के अतिरिक्त किस अर्थ में होता है? सुद्ध के अर्थ में, दिल्ली मिरट के आसपास की लोक बोली के अर्थ में, लोक साहित की भासा के अर्थ में, लोक गीतों की भासा के अर्थ में तो खड़ी बोली का प्रियोग साहित्य खिंदी खड़ी बोली के अर्थ के अर्थ में होता है प्रश्निक्रमांग 40 तो बिल्कु सही आंतर होगा सुद्ध के अर्थ में आ नमबर प्रश्निक्रमांग 40 का उत्र बताना है तो बा नमबर दिल्ली मेरट की आसपास की लोक बोली की अर्थ में होता है ठीक है अर्थ के अतिरिक्त बताना है खड़ी बोली की अर्थ की अतिरिक्त किस में होता है तो यह होता है दिल्ली मेरट की आसपास की लोक बोली की अर्थ में बानामर ठीक है अंगला है अपब्रंच को पुरानी हिंदी कहने वाला प्रथम लेकत कौन था पुरानी हिंदी चंद्रधर सर्मा गुलेरी राम चंद्रसोकल जार्द गिरियर सनिया से उसें सेंगर 41 का अंसर यहाँ पर बताना है अपब्रंच को पुरानी हिंदी कहने वाला जो प्रथम लेक तो राइट आंसर आपका क्या होगा आप व्रंज के प्रिथम महा कभी माने जाते हैं स्यम्भू यानि कि जो वी नंबर है वो विल्कुट सही हो जाएगा यहांपर अंगला है राजबास आदिनियम कब पारिद किया गया 1963, 1664 या फिर 62 तब आपका विल्कुट सही आंसर होगा 1963 आ नंबर ठीक है नेक्ट दोस्तो राजबास आदिनियम में संसोधन कब हुआ 44 का आंसर बताना है यहांपर तब आपका विल्कुट सही आंसर होगा 1967 में ठीक है राजबास आदिनियम में संसोधन हुआ 1967 नेक्ट है सन 1955 में राष्टपती ने जिस राजबास आयोग कि न्युक्ति की उसमें कितने सदस थे 5, 11, 21 या फिर 7 45 का आंसर बताना है तो 1955 में जिस राजबास आयोग की न्युक्ति की थी उस राजबास आयोग में जो सदस्ते दोस्तों वो कितने सदस्ते 21 यानि कि जो सा नम्मर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है तो आज के जो 45 प्रशने थे आज के टेस्ट के वो यहाँ पर कम्प्लीट होती हैं वीडियो कैसा लगा जदी से कमेंट में बताएं बहुत सारे लोग हमारे हिंदी के जो साती हैं ठीक है व 9 बजे अपनी हिंदी की के लास फिर से स्टार्ड हो चुकी है तो सभी लोग एसी प्रकार से 9 बजे नरंतर वीडियो देखें और पूरी की पूरी एक हजार प्रस्नों की सीरेज है ठीक है वो अपन कम्प्लीट करेंगे और अच्छी अच्छी प्रस्नों पर चर्चा करेंगे है ना वीडियो को लाइक और सेर अबस्त करें दोस्तों वीडियो को सेर करें आज के वीडियो के लिए वस इतना ही जैहिन